उधारण 18 दी गई आकरिती में P, Q तथा R एक वृत के ब्राहे बिंदु है जिसका केंद्र O है सपर्ष रेखा P, Q, B तथा R, C की लंबाईया क्रमशह 3 cm, 4 cm और 5 cm है तिरिभुच P, Q, R का परिमाप ज्याद कीजिए हल, वृत के ब्राहे बिंदु से वृत पर खीची गई इस पर्ष रेखाओ की लंबाई बराबर होती है इसलिए P, C बराबर P, A बराबर 3 cm हमने यहाँ पर प्रमय का प्रयोग किया है कि विरित के बढ़ाय बिंदू से विरित पर खिची गई इस पाश रेखाओ की लंबाई बराबर होती है इसलिए PC बराबर PA बराबर 3 cm उसी तरह से हम QA बराबर QB बराबर 4 cm जो की दियावा है हमारे पास यह हो गया और पुना फिर हमने RB बराबर RC बराबर इसका मान 5 cm है 5 cm हमने RB बराबर RC का मान लिया अब कहीं हम देखते हैं कि PQ की जो लंबाई है त्रिभुष के एक भुजा की लंबाई को हम लिख सकते है PA धन AQ अब कहीं हम PQ की जिगा PQ लिखते हैं और PA कमान जो है हम देखते हैं PA कमान 3 cm हमने लिखा है उपर में तो 3 धन वैसे ही AQ कमान 4 cm है तो 3 धन 4 बराबर 7 cm इस तरह से 7 cm हो गया अब हम QR कमान निकालने के लिए QB धन QR भुजा जो है उस भुजा को हम तोड़के लिख सकते हैं QB धन BR और QR बराबर QB जो है हमारा 4 cm का है लंबाई और BR की जो लंबाई है वो 5 cm की है इस तरह से यह 9 cm QR तिभुज की भुजा QR की लंबाई 9 cm होई उसी तरह से PR भुजा जो है वो उसको हम तोड़के PC धन भुजा PC धन रेखाकंड रेखाकंड PC धन रेखाकंड CR लिख सकते है या PR जो है तिभुज की भुजा PR है उसको हम लिख सकते है PC रेखाकंड की लंबाई 3 है और CR रेखाकंड की लंबाई 5 है तीन और पांच 8 cm इस तरह से हमने PR का मान ग्याद किया अतहा त्रिभुज PQR की परिमाप की परिमाप बराबर PQ धन QR धन PR इसमें PQ 7 cm है QR 9 cm है और PR 8 cm है इस तरह से 7 धन 9 16 16 और 8 24 cm इस तरह से हमने दिये गए त्रिभुज PQR की परिमाप ग्याद की जोकी 24 cm है तो यहां इस उधारण का हल होगा तो यहां इस उधारण का हल होगा